धर्म आध्यात्म और संस्कृति की नगरी काशी में गंगा के समानांतर विकास की अविरल धारा प्रवाहमान है। काशी के सांसत एवं देश के यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी की दूर दर्शिता से अब काशी का स्वरूप बदलने लगा है। प्रधान मंत्री जी की संकल्प शक्ती से काशी में अब तक 2400 करोड से अधिक की लगभग 1000 परियोजनाओं का लोकारपन हो चुका है। काशी में चतुर्दिक विकास के लिए हवाई यंडे के उन्हें से लेकर राजमार्गों, सेतु, जलिय परिवहत, शिक्षा, स्वास्थर, परियटर एवं सास्कृतिक उत्थान की कई परियोजनाओं का लाब काशी वासियों को मिल रहा है। विकास यात्रा की इस शिंखला में आज 5,000 करोड से अधिक की परियोजनाएं प्रधान मंत्री जी लोकार पित कर रहे हैं। 4,585 करोड की लागत से मार्गों के विकास एवं सेतु निर्मान से जुड़ी परियोजनाओं का लोकारपण माननिय प्रधान मंत्री जी द्वारा किया जा रहा है। जिसमें 3,510 करोड की लागत से 32 किलो मिटर वारण असी गोरखपुर NH-29 राजमार्ग, 1,012 करोड की लागत से 17 किलो मिटर रिंग रोड रखोना, राजा तालाप से वाजितपुर हर हुआ मार्ग, 27 करोड की लागत से कोनिया घाट वरुना नदी पर सेतु निर्मान कार्य 20 करोड की लागत से बाबतपुर कपसेठी मदोही मार्ग पर डबल लेन कालिका धाम सेतु, 17 करोड की लागत से केंटॉनमेंट से पड़ाव मार्ग तक के चोड़ी करन की परियोजना प्रमुख है इन परियोजनाओं के लोकारपित होने से अब प्रयाग राज दिल्ली तथा कोलकता के वाहनों को शहर से होकर नहीं गुजरना पड़ेगा साथ ही साथ कुशी नगर और नैपाल जाने में भी समय एवो मिंधन की बचत होगी और यातायाद भी सुगम होगा गंगा को प्रदोशन मुक्त रखने और घाटों को स्वच रखने के उद्देश्य से जो परियोजनाओं लोकारपित हो रही हैं उनमें 73 करोड की लागत से राम नगर में 10 MLD शम्ता की SDP एवं सीवर लाइन 202 करोड की लागत से वरुनानरी के चैनलाइजेशन एवं 30 ये विकास कार्य 18 करोड की लागत से कैथी में मार गंडे एवं संगम घाट का निर्मान तथा गंगा के पांच घाटों का पुन्रुधार कार्य प्रमुख है 11 करोड की लागत से गोदोलिया दशाश मेध मार्क पर पध्याटन विकास कार्य पूर्ण कर लोकार्पित किये जा रहे हैं साथ ही 2 करोड की लागत से शूल टंकेश्वर घाट भी लोकार्पित हो रहा है घाटों के सुंदरी करण एवं निर्मान से दर्शन तथा पर्यटन बेहत सुगम हो जाएगा नगर में जन सुविधाओं के विकास हेतु लोकार्पित हो रही परियोजनाओं में 50 करोड की लागत से सरकेट हाउस, टाउन हॉल में भूमीगत पार्किंग तथा पार्क के विकास कार्यर 27 करोड की लागत से आठ कुंड, चकरा तालाब एवं पद्व विभूशन स्वर्गिय गिरिजा देवी सांस्गृतिक परिसर के सौंदर्य करण की परियोजना लोकार्पित होने से काशी का पौरानिक स्वरूप तो निखरेगा, साथ ही कलाकारों को अपनी प्रस्तुती में मदब भी मिलेगी माननीय प्रधान मंत्री जी की द्रड इच्छा शक्ती से काशी की सांस्वरितिक पहचान अक्षुण है और तकनीक का लाब हर वर्क को हासिल हो रहा है 23 करोड की लागत से शेहनशापुर में लोकार्पित हो रहे बायो सीनची प्लांट से खाद के साथ ही सीनची गैस भी तिर्मित हो सकेगी 10 करोड की लागत से पहड़ी अस्थ लाल बहादुर शास्त्री फल सबजी मंडी का उन्यन एवं पशुधन क्रिशी प्रशेत्र अराजी लाइन के आधुनिकी करण योजना के लोकार्पित होने से यहां के किसानों को बहतर बाजार एवं खरिदार मिलेंगे चात्रों के लिए बहतर शिक्षा एवं सुविधाओं के विकास हेतु 351 करोड की लागत से लोकार पित हो रही परियोजनाओं के तहत बी एचियू में चात्राओं के लिए 200 डबल सीटिंग रूम होस्टल राजपूताना ग्राउन में चात्र गतिवीधी केंद्र लियात्रियों की सुविधा एवं उनके बहतर खानपान के लिए वाननसी केंट रेलवे स्टेशन पर 1.5 करोड की लागत से एक्जिक्यूटिव लाउंच और 11 करोड की लागत से लोकार पित हो रही इंडस्ट्रियल इस्टेट चानपुर्मा चौडी करन परियोजना से अब उद्धमी लाभान मित होंगे काशी को मिल रही सौगातों के लिए हम अपने सांसत एवं ये शस्टी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी के प्रती रिदय से आभार प्रकट कर रहे हैं तो फ्रेंडस इतना कारे करने के बाद प्रधान मंत्री मोधी के आने पर आप सभी देख सकते हैं कि हमारे गुदवलिया से लेकर लगभग पूरे बनास में सभी मार्गों को दुलहन की तरद सजाया गया है यहाँ पर भी देख सकते हैं कि किस तरीके से गुदलिया का रूप अब चेंज हो गया है और काफी कुछ यहाँ पर बदल गया है फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात बताते हैं कि जब से हमारे प्रदान मंत्री मोदी जी बनास के सामशत बने हैं और योगी जी मुख्य मंत्री बने हैं हमारे उत्तर प्रदेश के तब से हमारे भारत का ही नहीं पूरे यूपी का भी काफी अच्छे से ख्यार रखा जा रहा है और काफी तेजी से friends विकास हो रहा है आप सभी देख सकते हैं चाये घाटों की बात की जाए खिरक्या घाट पे एक नजे डालें तो friends यहाँ पर भी काफी कुछ चेंज हो चुका है आप सभी देख सकते हैं बहुत ही जोर सोरो से यहाँ पर वर्क चल रहा है कोशिस की जा रही है कि देवदिपौली आते टाइम यह घाट भी पुरित्रिकी से त्यार कर लिया जाए ऐसे में बनास के लगभग हर एक भिन भिन एरिया है जो की कम्प्लीट करने की ओर अग्रसर है और काफी तेजी से कुछ वर्क हो भी चुके हैं यह फ्रेंड्स देख सकते हैं जो चौका घाट लहर तारा उबर ब्रीज बना गया है यहाँ पर भी आप सभी देख सकते हैं कि यह भी तयार कर लिया गया है और हमारे बनास में जितने भी लगभग कारे चल रहे हैं वो धीर-धीर कंप्लीट कर लिके गया है नीचे भी कारे चल रहे हैं यानि कि ब्रीज के नीचे का भी कारे आप सभी देख सकते हैं बहुती तेजी के साथ किया जा रहा है जो की अब धीर-धीरे इसके नीचे भी कई ऐसे चीज बनाया जाएंगे जो आने वाले दिनों में आप सभी को काफी पसंद आएंगे टोड पलाजा तो बनता ही है लेकिन इसके नीचे तो ऐसी कई सुभी धाय होंगी जो आप सभी को जल्द ही देखने को मिलेंगे तो दोस्तों आप सामने देख सकते हैं तो अंतराष्टी बस स्टेंड है उसको भी डेवलप करने की जरूत है और वो होगा तो प्रेंट्स आज की बीडियों के सब्सक्राइब में चैनल आएंपर दोबह लेका हैं इससे जीदी भी हैं आने वाले वीडियों सब्सक्राइब देखने को मेल जाएंगे थांक पॉस्टी प्रेंट्स हालमा देव किप सब्सक्राइब